राम राम भाई, सबको आपका स्वागत है मेरे चैनल में CGPET में, है ना। दोस्तों, सबसे डिमांडिंग वीडियो जो थी अपने वीडियो, अपने कमेंट बॉक्स पे जो लिख रहा है सभी ने कि JEE Mains से भैया अप्लाई करें कि पीईटी से अप्लाई करें। कई लोग का ऐसा भी कमेंट आ रहा था, भैया 82 परसेंटाइल आई है, भैया 63 परसेंटाइल आई है, भैया 90 परसेंटाइल आई है, फिर भी JEE Mains से कोई कॉलेज अलॉट नहीं हुआ फर्स्ट राउंड में। और भैया ये देखो जो लिस्ट दिखा रहे हो आप, इसमें तो भाई लिख रहा है कि आ, बच्चों को अलॉट हो रहा है JEE Mains से कॉलेज, हमें क्यों नहीं मिल रहा है। तो इन सब बातों पे आज अपन डिस्कस करेंगे विख्यात रूप पे चैनल पे, ठीक है। आ, वीडियो चालू करने से पहले सबसे पहली बात भाई सब्सक्राइब कर दो मेरा चैनल, क्योंकि आगे भी मैं वीडियोस बनाने वाला हूँ इसी तौर पे। और अब अपन चालू करने वाले हैं अपना कोडिंग का पार्ट, है ना, तो उसके लिए भी आगे वीडियोस बनने वाले हैं, तो इसलिए वीडियो चैनल सब्सक्राइब करो, वीडियो लाइक करो। देखो दोस्तों एक बात और बताना था, देखो मैं पर्टिकुलरली कोडिंग के लिए वीडियोस डाला करूंगा और मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल वाले जो बच्चे हैं उन लोगों के लिए कुछ और देखूंगा, ट्राई करूंगा अपने तरफ से जो भी मेरे से प्रयास होगा। वैसे कोडिंग वाले बच्चों को बता दूं कि सबसे पहले अपन लोग सी लैंग्वेज जो है वो पढ़ेंगे, क्योंकि जिन लोग नहीं जानते उनको मैं बता दूं कि फर्स्ट ईयर में जब भी आप कोई कॉलेज जाओगे तो आप लोग को सबसे पहले सी लैंग्वेज पढ़ाया जाता है। जो भी आपकी लैंग्वेज आप प्रेफर करो, आप जावा प्रेफर करते हो, पाइथन प्रेफर करते हो, लेकिन फर्स्ट ईयर में आप लोग को सी लैंग्वेज पढ़ाई जाती है। अब ये सी लैंग्वेज होती क्या है थोड़ा सा बता देता हूँ। सी लैंग्वेज जो रहती है आप सुने होंगे सी प्लस प्लस, उसी की प्रीसीडर है। सबसे पहले सी आई, फिर सी प्लस आई और उसके बाद फिर सी प्लस प्लस आई। तो अपन लोग सी प्लस सी लैंग्वेज जो है वो पढ़ेंगे। तो उसके लिए अपन वीडियोस डालना शुरू करेंगे मे बी पाँच छः दिन में या दो तीन दिन में। आप लोग अपना जितने भी कंप्यूटर साइंस वाले बच्चे हो, जितने भी स्पेशलाइजेशन वाले हो, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाले हो, सबके लिए बता रहा हूँ सी लैंग्वेज ही होगा सबसे पहले आप लोग के लिए। आप कहीं से भी पता कर लो, अपने सीनियर भैया लोग से पता कर लो, तो सी लैंग्वेज सबसे पहले पढ़ते हैं, तो वो अपन पढ़ेंगे। अगर जो कंप्यूटर साइंस वाले जिनके पास लैपटॉप नहीं है तो उनको जुगाड़ करो आसपास, है ना, नहीं है तो, और अगर है तो फिर तैयार रहो, अपन सी लैंग्वेज ही पढ़ेंगे, है ना। उसको कैसे इंस्टॉल करना है वगैरह वगैरह सब आगे वीडियोस में बताएंगे। अब आज की वीडियो ये रहने वाली कि अपन को JEE Mains से अप्लाई करना है कि पीईटी से। देखो JEE Mains उन लोग को अप्लाई करना है जिन लोग जेई जिन लोग पीईटी में अपीयर नहीं करे थे, या फिर जो छत्तीसगढ़ का जिनके पास डोमिसाइल नहीं है उन लोगों को। देखो अगर कोई भी स्टूडेंट जिसके पास छत्तीसगढ़ का डोमिसाइल है तो उससे मैं प्रार्थना करूंगा कि भाई तू पीईटी से अप्लाई कर, JEE Mains से अप्लाई नहीं करना। क्यों? देखो JEE Mains जो है वो पर्टिकुलरली अदर स्टेट के बच्चों को कॉलेज की सीट देने के लिए आ, लाया गया है पीईटी में, डीटीई ने, ठीक है। अब जैसे कि आप लोग की 80 परसेंटाइल है, जैसे कि कई लोग का कमेंट आ रहा है भैया 82 परसेंटाइल है, भैया 93 परसेंटाइल है, 93 खैर वाले 93 वाले को मिल जाता है, 82 वाले को, 88 वाले को भैया सीट नहीं मिल रही है मेंस में, हमारे पास डोमिसाइल भी है। तो ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि मेंस जो मेंस के थ्रू जो अदर स्टेट के बच्चे हैं उनको प्रेफरेंस दी जा रही है। उन लोगों को 60 परसेंटाइल पे, 68 परसेंटाइल पे, ऐसे परसेंटाइलों पे जो है कॉलेज अलॉट हो रहा है, और आप लोग को इसी वजह से नहीं हो रहा है क्योंकि आपको पीईटी के थ्रू प्रेफरेंस दिया जा रहा है, है ना।
और दूसरी बात, अगर कोई अपने स्टेट के हैं भी और अगर वो जनरल वाले हैं तो उन लोगों को JEE Mains के थ्रू नहीं दिया जा रहा है। आप जनरल वाले हो तो आपको नहीं मिलेगा, है ना। तो अगर आप एस टी एस सी हो तब आप JEE Mains से अप्लाई करो, और उसमें भी JEE Mains में अगर आप लोगों का कम से कम ज़्यादा परसेंटाइल होना कम से कम 85 तक होना चाहिए, तब आपको आपका वो कॉलेज मिल पाएगा, है ना। तो अगर आपकी परसेंटाइल कम से कम 85 तक है और आप अगर एस टी एस सी हो या फिर कोई अदर स्टेट के हो तभी आप JEE Mains से अप्लाई करना, नहीं तो JEE Mains से अप्लाई नहीं करोगे, है ना। और दूसरी बात, दूसरी बात ये है कि देखो पीईटी से अप्लाई करो हमारे स्टेट वाले, अगर आप लोग का 30 नंबर भी है, अगर आपके 40 नंबर भी है, अगर आपकी रैंक 7000 8000 है, अगर 10000 भी रैंक है तो भी आप पीईटी से ही अप्लाई करो। आप JEE Mains से अप्लाई करोगे भाई रोल मत दो ना, मैं सीधी बात बता रहा हूँ। आपकी ज़्यादा है उसमें ठीक है, लेकिन आप रोल मत दो। आप, मैं बोलूँगा आपको कि आप जो है JEE Mains से अप्लाई ना करो, पीईटी से अप्लाई करो। बाकी मैं तो सिर्फ आपको सजेशन दे सकता हूँ, आपको कमांड नहीं कर सकता कि भाई ऐसा ही करो, बाकी वो आपका अपना डिसीज़न होने वाला है, है ना। सिर्फ आपको बस सजेस्ट करूँगा कि देखो अगर आपको आपका कॉलेज चाहिए तो आप पीईटी से अप्लाई करो, पीईटी से आपको ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी, JEE Mains से आपको कम प्रेफरेंस दी जाएगी, भले ही आपकी ज़्यादा परसेंटाइल हो। अब अगर आप लोग को डिस्कस करना है तो चलो आपको दिखाता हूँ। ये देखो पीडीएफ, दो मिनट, हाँ ये देखो ये पीडीएफ, पीडीएफ में देखो बीआईटी दुर्ग का एस टी एस सी कितना परसेंटाइल है, अस्सी परसेंट, सत्तर, साठ परसेंटाइल, साठ परसेंटाइल दिखा रहा है। ऐसी सेम टू सेम देखो स्पेशलाइजेशन के लिए, सारे के लिए ऐसा ही है, कुछ ना कुछ ना एस टी एस सी वालों को अलॉट हो रहा है और अपना जो जनरल वाले हैं उन लोगों को अलॉट नहीं हो रहा है। और एक और चीज़ देखो इसमें, डोमिसाइल यस या नो, वाई या एन, देखो वाई जो है वो यस के लिए है, एन जो है वो नो के लिए है, तो वो भी देख लो एक बार। ये पीडीएफ मैं ऑलरेडी अपने ग्रुप में शेयर कर चुका हूँ टेलीग्राम के, तो जिन लोग को भी telegram group में ज्वाइन होना है उनको बता दूँ कि उनकी जो टेलीग्राम की ग्रुप की लिंक है वो मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रहा हूँ, वहाँ से आप उस telegram group में ज्वाइन हो सकते हो। उसमें पहले से बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, है ना, कम से कम सेवन थर्टी या सेवन फोर्टी के अराउंड उसमें लोग जुड़े हुए हैं। अगर आपको भी जुड़ना है तो आप उसके डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, उससे ज्वाइन हो सकते हो, है ना। उसमें कभी-कभी मैं अपनी चैट ओपन कर देता हूँ, जिसके, जिससे ना जितने बच्चे हैं उसमें सब बात कर लेते हैं, जो भी डिस्कशन होता है सब बच्चों के बीच में उससे पता चलता है बाकी क्वेरीज क्या हालत है सब बच्चों की, है ना। तो अगर आपको भी उसमें ज्वाइन होना है तो उसकी लिंक मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। तो यही था आज का वीडियो। मतलब मैं को आपको सजेस्ट कर रहा था कि JEE Mains से पीईटी, तो मैं बोलूँगा कि अगर आप छत्तीसगढ़ वाले हो तो पीईटी से डालो, अगर आप बाहर वाले हो छत्तीसगढ़ से बाहर वाले तो JEE Mains से डालो। अगर आपके पास डोमिसाइल है तो आप छत्तीसगढ़ के हो, अगर आपके पास डोमिसाइल नहीं है तो आप छत्तीसगढ़ के नहीं हो। ऊपर से जिन लोग छत्तीसगढ़ वाले हैं अगर उनको तभी भी पीईटी से डालना है तो, सॉरी JEE Mains से डालना है, तो अगर आपके पास एस टी एस सी का ओबीसी का सर्टिफिकेट है और अगर आपके परसेंटाइल कम से कम 85 से अबव है तब आप उसको क्या करो, आप उसको कन्वर्ट कर दो किसमें, JEE Mains में, ठीक है। तो यही था video दोस्तों आज का। मेक श्योर जाने से पहले video like करो, चैनल सब्सक्राइब करो और बने रहो चैनल से जब तक के लिए, अगली video के लिए। जय हिंद, जय भारत, जय जोहार।